वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का triple C WiFi study channel पर। आप सभी के लिए आज की इस क्लास में चैप्टर नंबर थर्ड यानी कि लिब्रे ऑफिस राइटर से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाले हैं। और जिन बच्चों का मार्च मंथ में एग्जाम है या फिर अप्रैल मंथ में एग्जाम है तो आप सभी के लिए क्लासेस हैं, ठीक है। और आज का क्लास नंबर वन यानी कि डे फर्स्ट होगा। आज से लगातार आपको क्लासेस मिलते रहेंगे ऐसे ही, तो कंटिन्यू क्लास आप लोग करें। और इससे पहले के चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू ये ऑलरेडी करा चुके हैं, तो इसके जो क्लासें हैं वो आपको प्लेलिस्ट में आ, एक प्लेलिस्ट बना देंगे जहां पर वो सभी क्लास डाल देंगे, तो वहां से आप उन्हें देख लेना, ठीक है। सारी चीज़ें आपकी वहां पर क्लियर हो जाएंगी। तो आज जो है वो चैप्टर नंबर आपका थर्ड है जिसमें लिब्रे ऑफिस राइटर आता है। तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन समझेंगे, ऑब्जेक्टिव समझेंगे और वर्ड प्रोसेसिंग के बेसिक्स को समझेंगे। पूरा डिटेल में आपको आज ये समझाएंगे, तो क्लास को लास्ट तक आप जरूर देखें, काफ़ी, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न आपके लिब्रे ऑफिस से बनते हैं। अगर आप थ्योरेटिकल समझ लेते हैं तो मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगी और अच्छे से आपके समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको हम पहले सिलेबस दिखाते हैं। जैसा कि आप सिलेबस में अगर देखेंगे तो चैप्टर नंबर थर्ड पर चलते हैं और चैप्टर नंबर थर्ड जो आपका है ये रहा चैप्टर नंबर थर्ड, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है वर्ड प्रोसेसिंग, और इस वर्ड प्रोसेसिंग के अंतर्गत आपका जो लिब्रे ऑफिस है उसमें से आते हैं क्वेश्चंस। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन समझते हैं क्या होता है लिब्रे ऑफिस, आखिर है क्या, ठीक है। तो आप देखिए लिब्रे ऑफिस है क्या, राइटर, जो लिब्रे ऑफिस राइटर है, राइटर क्या है, एक ऑफिस का वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है। जैसे ऑफिस का वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है, सभी जानते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से सभी परिचित होंगे। तो जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, जाट वर्ड प्रोसेसर है, वैसे ही आपका जो राइटर है ये भी एक वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है। वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, जहां पर आप कंटेंट लिख सकते हैं, जहां पर आप कुछ लिख सकें, कोई भी डॉक्यूमेंट को बना सकें हैं, किसी एप्लीकेशन को लिख सकें, उसको एडिट कर सकें, चेंज कर सकें, ये सारे जो काम होते हैं ये वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। तो बहुत सारे अलग अलग वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर हैं, उसी में एक शामिल है आपका लिब्रे ऑफिस, है ना, उसी में आपका शामिल है माइक्रोसॉफ्ट, उसी में जार्ट वर्ड प्रोसेसर, अलग अलग बहुत सारे वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम आपको मिल जाएंगे। सबका मकसद, सबका काम एक ही है, ठीक है। बस उसका जो ऑपरेटिंग करने का सिस्टम है वो थोड़ा सा चेंज होता है, ठीक है। वही सारा समझना है कि क्या इसमें चीज़ें हैं, कैसे इसको ऑपरेट करते हैं, जो आपका वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है राइटर उसको, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें ऑब्जेक्टिव की, तो वर्ड प्रोसेसर का जो प्राथमिक उद्देश्य वो है क्या, दस्तावेज बनाना और एडिट करना, ठीक है। क्योंकि वर्ड प्रोसेसर का जो मतलब होता है वो केवल यही होता है कि उस पर आप डॉक्यूमेंट बनाएं, अगर कोई डॉक्यूमेंट है उसको एडिट कर पाएं, चेंज कर पाएं और उसको प्रिंट कर पाएं। तो ये जो जितना भी डॉक्यूमेंट बनाने का काम होता है, डॉक्यूमेंट क्रिएशन का काम होता है, सबका सब वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर पर होता है, ठीक है। तो राइटर भी आपका एक प्रकार का क्या है, वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है, ओके।
इसके बाद करें वर्ड प्रोसेसर बेसिक्स। अगर बेसिक्स की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा पॉइंट दिया गया है ओपनिंग वर्ड प्रोसेसिंग पैकेज। आप वर्ड प्रोसेसिंग पैकेज को कैसे ओपन कर सकते हैं, तो इसके लिए क्या करना है आपको, जैसे कि ये अगर यहाँ से क्लोज करते हैं तो यहाँ से क्लोज कर दिया। अब क्लोज करने के बाद में करना क्या है, मुझे वर्ड प्रोसेसर ओपन करना है, प्रोग्राम का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद थोड़ा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा लिब्रे ऑफिस, जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिब्रे ऑफिस सेफ मोड ये ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने लिब्रे ऑफिस की विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपके सामने लिब्रे ऑफिस की जो विंडो है वो ओपन हो चुकी है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये विंडो आपकी ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये लिब्रे ऑफिस का जो प्रोग्राम है, जो सॉफ्टवेयर है, वो आपके सामने ओपन हो चुका है। इसमें कई सारे सॉफ्टवेयर शामिल होते हैं। जब इसको आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखिए वर्ड जो राइटर डॉक्यूमेंट है ये आपको दिखेगा, उसके बाद में कैल्क स्प्रेडशीट आपको दिखेगा, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन दिखेगा, ड्रॉ दिखेगा और मैथ फार्मूला दिखेगा और बेस जिसे डाटाबेस बोलते हैं ये आपको दिखेगा। तो यहाँ पर कई प्रोग्राम आपको दिखते हैं। आपके जो ट्रिपल सी एग्जाम है उसमें अधिकांश प्रश्न जो है वो राइटर, कैल्क और इम्प्रेस से बनते हैं, यहीं से सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो आज सबसे पहले राइटर को समझेंगे। तो अगर हमें इस प्रोग्राम को ओपन करना है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको राइटर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप राइटर पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने राइटर प्रोग्राम ओपन हो चुका है, ठीक है। तो ये राइटर प्रोग्राम ओपन हो चुका है। आपने सीखा है कि कैसे राइटर प्रोग्राम को आप ओपन कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर टाइटल बार की, ठीक है। अगला जो आपका यहाँ पे सिलेबस में दिया है वो है title bar, menu bar, tool bar और साइड बार। ये क्या होते हैं, टाइटल बार क्या होते हैं, मेनू बार, टूल बार क्या होते हैं और साइड बार क्या होते हैं, ठीक है। तो इनको भी समझ लेते हैं। सबसे पहले बात करें टाइटल बार की, तो कोई भी एप्लीकेशन प्रोग्राम आप ओपन करते हैं उसमें जो सबसे पहले सबसे ऊपर होता है वो टाइटल बार होता है। जैसा कि यहाँ पर भी अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे तो जो सबसे ऊपर एक पट्टी आपको दिख रही है जहां पर लिखा है लिब्रे ऑफिस राइटर, ये क्या है, ये आपका टाइटल बार है। इस टाइटल बार पर होता क्या है, तो ध्यान रखना है टाइटल बार पर आपके डॉक्यूमेंट का नेम होता है। और जब आप लिब्रे ऑफिस को फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं, राइटर को पहली बार ओपन करते हैं, ठीक है, तो वो किस नाम से आता है, अनटाइटल्ड वन आता है। आप यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर लिखा है अनटाइटल्ड वन, तो वो अनटाइटल्ड वन नाम से आता है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये चाहे राइटर हो या फिर कैल्क हो या फिर इम्प्रेस हो, हर किसी में बाय डिफॉल्ट जो नेम होता है वो अनटाइटल्ड वन ही होता है, इसे भी आप ध्यान रखें। तो किसी भी प्रोग्राम का जो सबसे ऊपर की पट्टी होती है, ध्यान रखना है, वो क्या होती है, आपकी टाइटल बार होती है।
टाइटल बार के जस्ट नीचे आपको एक और पट्टी दिखाई देती है, जैसे कि यहाँ पे फाइल हो गया, एडिट हो गया, व्यू, इंसर्ट, फॉर्मेट, स्टाइल, ये एक पट्टी आपको मिलती है। इसका क्या नाम होता है? ये होता है मेनू बार। ध्यान रखना है, ये क्या होता है? मेनू बार होता है, यानी कि टाइटल बार के जस्ट नीचे मेनू बार आपको दिखता है। अब कभी पूछते हैं कि कितने मेनू होते हैं टोटल, जो आपका राइटर प्रोग्राम होता है उसमें कितने मेनू होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पर टोटल मेनू की संख्या कितनी होती है, इलेवन होती है। फाइल हो गया, एडिट हो गया, व्यू, इंसर्ट, ठीक है, format, style, table, form, tools, window और हेल्प। तो ये टोटल इलेवन मेनू आपको मिलते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर प्रोग्राम के अंतर्गत। ओके, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप ध्यान से समझते चलना, जो भी चीज़ें हैं उनको आप ध्यान से समझेंगे तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। अब कह रहे हैं क्रिएटिंग ए न्यू डॉक्यूमेंट, एक नया डॉक्यूमेंट कैसे आप बनाते हैं, कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो जब आप लिब्रे ऑफिस राइटर को ओपन करेंगे तो आपके सामने डॉक्यूमेंट ओपन हो चुका है। अगर आपको एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पर सबसे पहला जो आपका मेनू है फाइल, इस फाइल मेनू पर आप जाएंगे और यहाँ पर आपको इस न्यू ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ये न्यू की जो कमांड होती है, यानी कि क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनाए जा सकते हैं, अलग-अलग तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, तो बस ध्यान ये रखना है कि किस प्रकार से क्वेश्चन बन रहा है और क्वेश्चन का मीनिंग क्या है, असली उसका मतलब क्या है, क्या पूछा जा रहा है हमसे, आंसर आप तभी दे पाएंगे सही से। तो जो फाइल मेनू है इसके अंतर्गत आपका न्यू का ऑप्शन मिलता है और न्यू के ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, जैसे कि टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन नजर आता है। मीन्स यहाँ पर अगर आप क्लिक कर देंगे एक नया टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा, जिसकी शॉर्टकट की भी है कंट्रोल एन, यानी कि कंट्रोल एन अगर आप प्रेस करते हैं तब भी एक नया डॉक्यूमेंट ओपन हो जाता है, इसकी शॉर्टकट की होती है। और अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तब भी आपका एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन हो जाता है। इसके बाद अगर बात करें तो स्प्रेडशीट की, तो यहाँ राइटर प्रोग्राम से ही आप स्प्रेडशीट को भी ओपन करा सकते हैं, प्रेजेंटेशन को भी करा सकते हैं, ड्राइंग को भी करा सकते हैं, फार्मूला डाटाबेस को भी करा सकते हैं। मीन्स किसी भी प्रोग्राम के अंदर जाकर के भी आप किसी दूसरे लिब्रे ऑफिस के प्रोग्राम को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखना है। तो नया डॉक्यूमेंट अगर बनाना है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे और जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट का जो टाइटल नेम है वो यहाँ पर चेंज हो चुका है और लिखा हुआ है अनटाइटल्ड टू, यानी कि दूसरा प्रोग्राम यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। और यहाँ से अगर आपको क्लोज करना, प्रोग्राम को बंद करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ क्लोज बटन का यूज करेंगे, यहाँ से क्लिक करेंगे तो प्रोग्राम आपका क्लोज हो जाएगा। या फिर आपको क्या करना है, कंट्रोल के साथ में डब्ल्यू प्रेस करना है, तब भी आपका प्रोग्राम बंद हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना है, कई बार पूछते हैं कि लिब्रे ऑफिस की विंडो से बाहर आने के लिए आपको क्या करना पड़ता है। तो लिब्रे ऑफिस की विंडो से ध्यान देना इस चीज़ पर, लिब्रे ऑफिस की विंडो से बाहर आने के लिए आपको दबाना होगा कंट्रोल क्यू। क्या दबाना होगा? Control Q. जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे फाइल के फाइल पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपको एग्जिट लिब्रे ऑफिस लिखा होता है।
कंट्रोल क्यू और कंट्रोल डब्ल्यू में क्या डिफरेंस है तो वो समझना है। कंट्रोल क्यू से क्या होता है, लिब्रे ऑफिस से ही बाहर चले जाते हैं, और कंट्रोल डब्ल्यू से केवल आप अपनी राइटर की विंडो से बाहर आते हैं। मीन्स लिब्रे ऑफिस आपका ओपन रहता है बट राइटर प्रोग्राम आपका क्लोज हो जाता है। चलिए हम आपको यहाँ पे विद प्रैक्टिकल दिखाते हैं। अगर यहाँ पर प्रेस कर देते हैं, जैसे कि विंडो में अगर जाएंगे, विंडो को क्लोज करना है तो आप देखो विंडो मेनू पे जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखा, एक तो न्यू विंडो का ऑप्शन है, दूसरा क्लोज विंडो का ऑप्शन है। आप इस विंडो को बंद कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं या कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस कर देते हैं तो आप देखेंगे कि आपका जो राइटर प्रोग्राम है उसका तो विंडो क्लोज हो चुका है, बंद हो चुका है, लेकिन अभी भी आप लिब्रे ऑफिस के अंदर हैं, ठीक है। और अगर दोबारा से राइटर प्रोग्राम को ओपन करते हैं और अगर आप यहाँ पर कंट्रोल क्यू प्रेस कर देते हैं या फिर फाइल पर आकर के यहाँ पर आप लिब्रे ऑफिस जहाँ पे लिखा हुआ है एग्जिट लिब्रे ऑफिस, यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आप बिल्कुल लिब्रे ऑफिस से बाहर चले जाते हैं। ध्यान देना, जैसे हमने दबाया कंट्रोल क्यू तो आप लिब्रे ऑफिस की विंडो से ही बाहर हो गए हैं, राइटर लिब्रे ऑफिस सब कुछ बंद हो चुका है, ठीक है। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप जो कंट्रोल क्यू होता है वो लिब्रे ऑफिस से बाहर कर देता है और कंट्रोल डब्ल्यू होता है वो केवल आपका जो प्रोग्राम ओपन है, जैसे कि राइटर हो गया या कैल्क हो गया, उसको उससे बाहर करता है, बाकी लिब्रे ऑफिस के अंदर आप रह जाते हैं। ओके, तो ध्यान रखना है। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पाएंगे, यहाँ पर टाइटल बार आपका समझ लिया, मेनू बार समझ लिया। इसके बाद बात करते हैं टूल बार की। अब टूल बार्स का जो ऑप्शन है ये कहाँ मिलता है एंड साइड बार कहाँ पर होता है और क्या होता है, तो थोड़ा इसको भी समझ लेते हैं। देखिए टूल बार का जो ऑप्शन है, आप यहाँ पर थोड़ा ध्यान देंगे तो ये जो आपका हो गया फाइल मेनू, इससे ऊपर हो गया आपका टाइटल टाइटल बार, उसके बाद हो गया फाइल फाइल मेनू। अब फाइल मेनू के बाद में यहाँ पर कुछ आइकॉन आपको नजर आते हैं, ठीक है। और जब इस आइकॉन पर आपका माउस का एरो जाता है, ठीक है, तब यहाँ पर देखा आपने कि न्यू लिखा हुआ है, मीन्स अगर यहाँ क्लिक कर देंगे तब भी आप एक नया डॉक्यूमेंट ओपन कर पाएंगे और फाइल पर करके भी आप ओपन कर सकते हैं। तो ये हो ये पूरा का पूरा जो पट्टी आप देख रहे हैं टूल बार है और एक नीचे भी आपकी टूल बार है, जिसे कहते हैं फॉर्मेटिंग टूल बार। क्या कहते हैं? फॉर्मेटिंग टूल बार कहते हैं, जो आपको सबसे नीचे टूल बार दिखती है, जहां पर ये लिखा है डिफॉल्ट स्टाइल, जहां से आप हेडिंग वगैरह सेट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर जो लिबरेशन सेरीफ लिखा हुआ है, जहां से आप अपने फॉन्ट का जो स्टाइल है उसे आप फॉन्ट फेस इसे कहते हैं, उसे आप बदल सकते हैं, फॉन्ट का साइज बदल सकते हैं, बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो पट्टी आप देख रहे हैं, यहाँ से कलर फॉन्ट का चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट के बैकग्राउंड में कलर डाल सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे नजर आते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे जो बुलेट पॉइंट है उन्हें इंसर्ट कर सकते हैं, नंबर लिस्ट इंसर्ट कर सकते हैं, अलाइनमेंट के जो ऑप्शन दिए होते हैं, ये जितने भी ऑप्शन आपको नजर आते हैं, जो आइकॉन आपको नजर आते हैं, ये सब फॉर्मेटिंग टूल बार पर होते हैं। अब आपको इसका ऑप्शन दिखाते हैं कि मिलेगा कहाँ, तो आपको जाना है यहाँ व्यू पे, और जैसे ही आप व्यू मेनू पे जाते हैं तो नीचे आप देखेंगे यहाँ पर टूल बार का एक ऑप्शन आपको नजर आता है। अब इस टूल बार पर हमने क्लिक करके रखा है तो आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर चेक हैं पहले से और कुछ अनचेक हैं। आप चाहो तो इनमें से बहुत सारी चीज़ों को आप चेक करके इनको लगा सकते हो, सेट कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने है फॉर्मेटिंग टूल बार जो ऑलरेडी पहले से चेक है। अगर हम इस टूल बार पर अनचेक कर देते हैं तो ध्यान रखना है, देखिए जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो आपके सामने से जो फॉर्मेटिंग टूल बार थी, जहां पर फॉन्ट का साइज बढ़ाना था, कलर चेंज करना था, बुलेट पॉइंट इंसर्ट करने थे, वो पूरी पट्टी ही यहाँ से गायब हो चुकी है। तो यानी कि जो हमारी फॉर्मेटिंग टूल बार है वो हमने रिमूव कर दी है। अब इससे क्या आपके समझ में आया, एक तो ये आया कि आप चाहो तो फॉर्मेटिंग टूल बार को हटा भी सकते हो, चाहो तो उसको लगा भी सकते हो, ठीक है। और फॉर्मेटिंग टूल बार को हटाने का और लगाने का जो ऑप्शन है वो कहाँ मिलता है, तो वो आपको व्यू मेनू में मिलता है। तो बहुत अलग-अलग तरीके से सवाल बन सकते हैं और यही छोटे-छोटे सवाल कई बार कंफ्यूज करेंगे, आ, क्योंकि इन पर अगर ध्यान नहीं दिया होता है तो यहीं से सवाल बनते हैं, फिर कंफ्यूजन होता है। तो सभी चीज़ों को आपको एक तरफ से डिटेल में समझ लेना है, इसीलिए सिलेबस के साथ में, सिलेबस को साथ में लेकर के आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि किसी भी पॉइंट को मिस ना हो पाए, कोई पॉइंट मिस ना हो जाए और सारी चीज़ें आपकी क्लियर होती चली जाएं, ठीक है। अब अगर मुझे इस टूल बार को वापस लाना है तो टूल बार पे जाना होगा और इसके बाद जो फॉर्मेटिंग टूल बार है, जैसा कि आप यहाँ देखेंगे, इस फॉर्मेटिंग टूल बार को फिर से चेक करना है और ध्यान रखना जैसे यहाँ पर हम चेक करेंगे तो आपके सामने फिर से ये टूल बार यहाँ पर आ चुकी है। अब ये तो हो गई आपकी फॉर्मेटिंग टूल बार। इसके ऊपर जो टूल बार है उसको क्या बोलते हैं, तो ये होती है स्टैंडर्ड टूल बार। क्या होती है? स्टैंडर्ड टूल बार होती है। अब देखिए यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कि आ, पिछले एग्जाम में पूछा गया था कि जो एक्सपोर्ट एज पीडीएफ का ऑप्शन होता है वो किस टूल बार पर होता है, स्टैंडर्ड पर होता है कि फॉर्मेटिंग टूल बार पर होता है कि ड्राइंग टूल बार पर होता है, कहाँ पर होता है? तो स्टैंडर्ड टूल बार पर होता है। तो ये समझना भी जरूरी है कि कौन से ऑप्शन किस टूल बार पर होते हैं। जैसे बोल्ड का ऑप्शन है और आपका ये जो फॉन्ट साइज है या फिर कलर है, ये जो ऑप्शन है ये किस टूल बार पर होते हैं, तो ये आपके ड्राइंग टूल बार पर होते हैं। आप थोड़ा हाइड करके दिखाते हैं कि अगर आप स्टैंडर्ड टूल बार को हाइड कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं, तो इसके लिए भी आपको व्यू मेनू में जाना होगा और इस व्यू मेनू के अंदर टूल बार का ऑप्शन आपको नजर आएगा। अब यहाँ पर आपको ढूंढना है स्टैंडर्ड टूल बार है कहाँ पर, तो थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पर देखेंगे ये मिल गया आपको स्टैंडर्ड टूल बार का ऑप्शन जो ऑलरेडी चेक है, इसके मतलब ये लगा हुआ है। इसको मैंने अनचेक किया और अब ऊपर आकर के देखेंगे तो स्टैंडर्ड टूल बार आपकी हाइड हो चुकी है। केवल आपको आपकी जो फॉर्मेटिंग टूल बार है वही दिख रही है, स्टैंडर्ड टूल बार यहाँ पर नहीं है। तो जो फॉर्मेटिंग टूल बार है और स्टैंडर्ड टूल बार है, दोनों को आप हाइड कर सकते हैं, अनहाइड भी कर सकते हैं। कहाँ से कर पाएंगे, व्यू मेनू में जा करके कर पाएंगे। व्यू मेनू पे जा करके फिर टूल बार में जाएंगे तो वहां पर सारी टूल बार आपको नजर आएंगी और वहां से जिसको भी आपको लगाना है लगा सकते हैं, हटाना है तो हटा सकते हैं। फिर से हम जाएंगे स्टैंडर्ड पर और यहाँ पर कर देंगे क्लिक। इसके बाद स्टैंडर्ड टूल बार फिर से आ चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये आ चुका है, ठीक है।
तो ध्यान रखना ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं आगे, तो यहाँ पर आपने देख लिया कि टाइटल बार क्या होता है, मेनू बार क्या होता है, टूल बार क्या होती है। अब रह गया साइड बार। ये साइड बार क्या होता है और कहाँ पर होता है इसको भी समझते हैं। तो अगर आप थोड़ा सा राइट हैंड साइड पर आएंगे तो देखिए ये आपकी है साइड बार। यहाँ पर हम किसी पर एक क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूरी साइड बार ओपन हो जाती है और यहाँ से भी कई सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो स्टाइल में जाएंगे अगर, तो यहाँ पर लिखा है डिफ़ॉल्ट स्टाइल। अब ध्यान देना, यहाँ से भी हम title, sub title, heading, heading two, heading three, ये सारी चीज़ें हम लगा सकते हैं। और इनको लगाने के लिए हम अगर इधर आते हैं तो हमारा जो ड्राइंग टूल बार है उस पर से भी हम इसको लगा सकते हैं, ठीक है। यानी कि ड्राइंग टूल बार में भी ये ऑप्शन हमें मिलता है और साइड बार में भी ये ऑप्शन हमें मिलता है। इस बात का भी ध्यान रखना होगा आपको। अब इसके बाद अगर बात करें तो नीचे आप थोड़ा और आएंगे, यहाँ से जो करेक्टर हैं जैसे कि लिबरेशन सेरीफ, और कई बार ये भी सवाल आता है कि जब आप लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं तो उसमें बाय डिफॉल्ट जो फॉन्ट का फेस होता है, जो फॉन्ट स्टाइल होता है वो क्या लगा होता है, तो ध्यान रखना है, इसे नोट करते जाना है। क्या होता है, लिबरेशन सेरीफ होता है, है ना। एक एक बात को आपको अच्छे से समझनी है और लिख करके रखना है। जो बाय डिफॉल्ट फॉन्ट लगा होता है वो लिबरेशन सेरीफ होता है। दूसरा सवाल ये बनता है कि जो फॉन्ट साइज होता है वो क्या होता है, तो जो फॉन्ट का साइज होता है वो होता है 12। फॉन्ट साइज कितना होता है, 12 होता है। इसको भी आप ध्यान रखना है, ये भी आपका पूछा जाता है, कई बार सवाल आपका आता है। दूसरा सवाल ये बनता है कि फॉन्ट साइज का कम से कम साइज कितना होता है, तो कम से कम 6 होता है और अधिक से अधिक कितना होता है, 96 होता है। इसे भी आप ध्यान रखें, ओके। और ये साइड बार से भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद अगर आप यहाँ आएंगे तो यहाँ पर भी देख सकते हैं, ये आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं और इसके बाद साइज भी बदल सकते हैं। ये आपको ड्राइंग टूल बार में भी वो ऑप्शन मिल जाता है, ओके। तो ध्यान रखना है। तो ये आपका हो गया साइड बार। इसमें भी बहुत सारे जैसे बोल्ड इटैलिक है, अंडरलाइन है, ये सब ऑप्शन आपको यहाँ पे नजर आते हैं, है ना। सुपर स्क्रिप्ट है, सब स्क्रिप्ट है भी नजर आते हैं। यहाँ से आप फॉन्ट को टाइट, वेरी टाइट वगैरह कर सकते हैं। और इसके बाद में यहाँ पैराग्राफ में देखेंगे तो अलाइनमेंट के कुछ ऑप्शंस आपको नजर आते हैं। यहाँ पर आपको बैकग्राउंड कलर आता है, जहाँ से बैकग्राउंड कलर आप चेंज कर सकते हैं, डाल सकते हैं अपने फॉन्ट के अंदर। स्पेसिंग का यहाँ ऑप्शन मिलता है। अब इसके बाद यहाँ अगर पेज पर क्लिक करते हैं, जैसा कि पेज का ऑप्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये आपका कहाँ होता है, साइड बार में ही होता है। इस पेज पर क्लिक करेंगे तब आपका पूरा जो पेज होगा वो आपको दिखेगा। जैसे कि अभी देखेंगे तो आपका जो पेज लगा है वो लेटर लगा हुआ है, जो पेज का साइज है वो लेटर है, और इस लेटर का जो साइज है वो कितना है, तो 8.50 इंच है इसके विड्थ और हाइट है ग्यारह, ग्यारह इंच, ठीक है, ध्यान रखना है। ओरिएंटेशन इसका पोर्ट्रेट लगा हुआ है, मार्जिन नॉर्मल है जो 0.75 इंच है मार्जिन। मार्जिन क्या होता है, जैसा कि यहाँ पर ये देख सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे दो बार क्लिक कर देते हैं और इसके बाद एक लाइन हमें दिखती है। जैसा देखिए एक लाइन आपको दिख रही है ना, तो ये जो लाइन से ऊपर का जो एरिया है ये आपका क्या होता है, हेडर का एरिया है, या इसे हम मार्जिन भी बोल सकते हैं। इसके ऊपर आप जब आप कुछ डॉक्यूमेंट बनाएंगे तो ये एरिया छोड़ के आएगा, इसको छोड़ देगा ऑलरेडी, ठीक है, इसको छोड़ के रखेगा, यहाँ पर आप लिख नहीं सकते हैं। अगर आपको हेडर वगैरह लगाना है तो वहाँ पे आप लगा सकते हैं। बाकी का जो आपका लिखने का एरिया होगा, यानी कि जब लिखना स्टार्ट करते हैं तो देखिए कहाँ से स्टार्ट हुआ है, यहाँ से स्टार्ट हुआ है, है ना, ऊपर का ये छोड़ रहा है, तो ये जो मार्जिन है ये होता है, इसको छोड़ देता है, ठीक है। कागज के किनारे की दूरी से लेकर के आपकी जो टेक्स्ट तक की दूरी होती है, कागज के किनारे की दूरी से लेकर के आपकी जो टेक्स्ट तक की दूरी होती है वहां उसको हम मार्जिन बोलते हैं। और ये आप चाहो तो सेट कर सकते हो कितना मार्जिन आपको रखना है, मीन्स कितना छोड़ना है। जैसे कि कुछ नैरो भी है, अगर आप नैरो, इसका ऑटोमेटिकली सेट होता है। जैसे अगर नैरो लगाते हैं, ठीक है, तो अपने आप ये देखो दूरी कम हो जाती है। उसके बाद अगर आप चाहो तो और भी यहाँ पे बहुत सारे हैं, ये लगा सकते हो। मॉडरेट है, फिर नॉर्मल में 0.75 होगा, नॉर्मल यहाँ पे एक और 1 इंच है, फिर 1.25 इंच है, वाइड, मिरर, ये बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप यहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है। स्टाइल में यहाँ पे नंबर है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो कौन सा रखना है आपको, ए बी सी डी है, रोमन में है, ये सब चीज़ें आप यहाँ से लगा पाओगे। तो ये समझना था आपको कि आपका जो साइड बार होता है वो होता क्या है। अब कई बार सवाल आता है कि साइड बार को क्या आप हाइड कर सकते हैं, क्या छिपा सकते हैं, तो बिल्कुल कंट्रोल एफ फाइव इसकी एक शॉर्टकट की होती है, अगर दबाते हैं तो साइड बार आपकी गायब हो जाती है। अब आप देख सकते हैं कि आपकी जो साइड बार है वो यहाँ से रिमूव हो चुकी है। आप समझ सकते हैं आपकी अगर कंट्रोल एफ फाइव दोबारा से प्रेस करेंगे तो फिर से आपकी जो साइड बार है वो आपको दिखेगी, और अगर फिर से दबाते हैं तो साइड बार आपकी हाइड हो जाएगी। मीन्स साइड बार को भी हम हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि किस मेनू बार में जाकर के आप साइड बार को हटा सकते हो तो ऑप्शन मिलता है, तो व्यू मेनू में जाकर के आप साइड बार को हटा सकते हैं और उसको फिर से लगा सकते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि साइड बार आपकी फिर से वापस आ चुकी है, ठीक है। तो साइड बार का जो ऑप्शन है रिमूव करने का, उसको हाइड या अनहाइड करने का आप बोल सकते हैं, ये कहाँ मिलेगा, ये व्यू मेनू में मिलेगा, ध्यान रखना है। कहाँ मिलेगा, व्यू मेनू के अंतर्गत ये साइड बार को हटाने का और लगाने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ओके। अब इसके बाद अगर बात करें <clears throat> तो क्रिएटिंग ए डॉक्यूमेंट आपने समझ लिया कि कैसे डॉक्यूमेंट बनाते हैं। इसके लिए आप कंट्रोल एन भी प्रेस कर सकते हैं, नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं कंट्रोल एन से भी, ठीक है। इसके बाद यह है ओपनिंग डॉक्यूमेंट, आप डॉक्यूमेंट को कैसे ओपन करेंगे, कैसे उसको क्लोज करते हैं, ओपनिंग एंड क्लोजिंग डॉक्यूमेंट, कैसे उसको सेव करते हैं, कैसे उसको सेव एज करते हैं, इसको भी समझना है। तो आप क्या करना है, यहाँ पर आपको जाना है फाइल पे, और फाइल पे जाने के बाद यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल ओ जैसे ही आप प्रेस करेंगे तब भी ओपन कर सकते हैं, या ओपन पर आप क्लिक करेंगे, जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे डॉक्यूमेंट में। यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आपकी फाइल सेव कहाँ पर है, तो जिस लोकेशन में आपने फाइल को सेव किया है वहां से उसे दोबारा से ओपन करा सकते हैं, ठीक है।
और इसके लिए अगर आपको कंट्रोल ओ प्रेस करना है तो कंट्रोल ओ से भी आप ओपन कर सकते हैं आपने जो भी फाइल को बनाया होगा, ठीक है। सेव करने की जो शॉर्टकट की होती है वो कंट्रोल एस होती है। और यहाँ फाइल में आएंगे तो आप देखेंगे नीचे यहाँ पर ओपन का एक ऑप्शन आपको नजर आता है, जो कंट्रोल ओ इसकी शॉर्टकट की होती है। उसके बाद अगर आप सेव करने की बात करेंगे तो सेव करने के लिए कंट्रोल एस होता है और सेव एज की शॉर्टकट की होती है control shift S. Control shift S से क्या होता है, सेव एज कर सकते हैं। मीन्स आप किसी भी डॉक्यूमेंट को अगर आप चाहते हैं कि दूसरे नाम से एक और फाइल सेव हो जाए तो आप उसे सेव एज कर पाएंगे, क्योंकि एक बार एक नाम से फाइल सेव करने पर दोबारा से वो वही फाइल फिर से सेव हो जाएगी, बट नाम मगर अगर आपको दूसरी फाइल आपकी नहीं बनेगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक ही डॉक्यूमेंट हमारा दो जगह सेव हो जाए, अलग अलग दो फाइल चाहते हैं, तब आपको सेव एज करना पड़ेगा और एक दूसरे नाम से फाइल को सेव करा सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी। अब इसके बाद बाकी भी चीज़ें हैं वो कल की क्लास में आपको बताएंगे। Closing a document, using the help, page setup कैसे करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू कैसा होता है, प्रिंटिंग ऑफ डॉक्यूमेंट है, पीडीएफ फाइल में कैसे आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, कैसे पीडीएफ फाइल को क्रिएट कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये बिल्कुल डिटेल में आपको सारी चीज़ें समझाएंगे। ओके, तो आज बस इतना ही। उम्मीद करूंगा कि ये क्लास आपको समझ में आया होगा। क्लास पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर जो भी साथी हैं आप लोग सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी को मिलते रहें। और अधिक से अधिक जो भी बच्चे जिनका भी एग्जाम मार्च मंथ में होने वाला है, अप्रैल मंथ में होने वाला है, इस सेशन को कंप्लीट देखें, ठीक है। बहुत सारे आपके जो सवाल हैं, जो क्वेश्चंस हैं, वो यहाँ से क्लियर होंगे और अगर आप विद प्रैक्टिकल चीज़ों को समझ लेते हैं तो मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक आप चीज़ों को समझ पाएंगे अच्छे से। दूसरा, बहुत ही जल्द आपके लिए मॉक टेस्ट भी शुरू करने वाले हैं, तो आपका वहां पर प्रैक्टिस होगी मॉक टेस्ट के लिए और ये क्लास भी आपके लिए चलता रहेगा। Okay, thanks for watching, thank you, bye bye.